अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। साथियों, यदि आप कुवैत में रहते हो और कुवैत के अहम तरीन खबरों से हमेशा वाकिफ़ रहना चाहते हो तो ये वीडियो को बिना स्किप का पूरा देखिएगा। और यदि मेरे चैनल पे आप नए हो या फिर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन दोस्तों आपको फ्री में हमेशा मिलती रहे। तो साथियों, आज बहुत ही बड़ी अपडेट लेके आए, बहुत ही अच्छी खबर लेके आए दोस्तों। बहुत सारे भाइयों को मेरा सवाल रहता था दोस्तों, आपको जैसा कि बता दूं, second amnesty scene for illegal expat. तो दोस्तों ये जो खबर है एक सिर्फ एक्सपर्ट लोगों के लिए। तो दोस्तों बहुत से भाई लोग इंस्टाग्राम में मुझे मुझे मैसेज कर रहे थे और मुझे Comment भी हमेशा करते थे कि एक्सपर्ट जो इलीगल तरीके से वहाँ पे जो लोग रह रहे हैं, जो वहाँ पे गए थे, वो लोग को दोबारा जाने का मौका कब मिलेगा। क्योंकि दोस्तों आपको बता दूँ, वहाँ पे वहाँ पे एक एक महीने का वो छूट दिया गया था। कुवैत गवर्नमेंट ने ये छूट अपनी तरफ से दिया गया, जिसमें दोस्तों खाने पीने की खाने पीने का सारा मुहैया, टिकट वगैरह सारा कुछ दोस्तों आपको दिया जा रहा था एक अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल तक। तो साथियों उनमें से सारा कुछ फ्री था, मतलब टिकट वगैरह सारा कुछ कुवैत गवर्नमेंट ही प्रोवाइड करी थी। जो भी इलीगल तरीके से वहाँ पे लोग रह रहे थे तो वो घर जा सक रहे थे। तो बहुत सारे उस टाइम दोस्त लोग, भाइयों लोग दोस्तों क्या किया, वो वो इस बात को दोस्तों तवज्जो नहीं दिया गया और बहुत सारे लोग वहाँ पे नहीं गए। आपको बता दो दो सिर्फ वहाँ छब्बीस हज़ार लोग ही उस महीने जा पाए थे इलीगल जो, और अभी भी वहाँ पे कुवैत में नब्बे हज़ार से भी ज़्यादा लोग वहाँ पे मौजूद हैं कुवैत में, जो इलीगल तरीके से कुवैत गए थे और इलीगल तरीके से वहाँ पे जाके रह रहे थे और काम कर रहे थे। तो साथियों अभी जो इलीगल तरीके से वहाँ पे लोग रह रहे थे, तो आपको बता दूँ साथियों वहाँ पे बहुत सारे लोगों को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लम हो रहा था। ना उनके पास खाने के पैसे हैं, ना उनके पास कोई काम था, ना कोई उनको जेन्युइन कोई चीज़ दिया जा रहा था। तो वहाँ पे खाने खाने के लिए दोस्तों वहाँ पे लोग मोहताज हो रहे थे। पर दोस्तों आपके लिए बहुत जो इलीगल तरीके से वहाँ पे रह रहे हैं, आपके लिए बहुत ही बड़ी खुशखबरी है, बड़ी बहुत ही बड़ी खबर आपके सामने मैं लेकर आया हूँ। जी हाँ दोस्तों, कुवैत गवर्नमेंट ने बहुत ही जल्द दोस्तों आपको बता दूं जो सेकंड फेज स्टार्ट होने वाला है जो इलीगल को भेजने का, वो बहुत ही जल्दी स्टार्ट होने वाला है और बहुत ही जल्दी इसका अनाउंसमेंट कर दिया जाएगा। पर दोस्तों ये कब होगा अभी इसका कोई मतलब क्लियर नहीं किया गया। पर वहाँ का जो डिप्टी, वहाँ जो डिप्टी ऑफिसर जो वहाँ पे वो बोल दिया कि जितने भी इलीगल तरीके से वो कुवैत में फ़िलहाल अभी जो लोग रह रहे हैं उनको बहुत ही जल्दी अपने अपने मुल्क अपने अपने मुल्क अपना भेज दिया जाएगा। दोस्तों टिकट भी हो सकता है फ्री ही दी जा सकती है। पर दोस्त दोस्तों मैं शायद बोल रहा हूँ, मैं कंफर्म नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि दोस्तों इसकी बारे भी कोई पक्का खबर अभी तक नहीं आया। पर हाँ ये बात पक्की है दोस्तों कि बहुत ही जल्दी आप लोगों का घर जाने का मौका मिला है। तो दोस्तों बस कुछ दिन ही आपको सब्र करना है, बहुत ही जल्दी अनाउंसमेंट हो जाएगा कि कब से इलीगल लोगों का घर जाने का सिलसिला स्टार्ट होगा, कब से उनका फ्लाइट स्टार्ट होगा, सारा कुछ डिटेल बता दिया जाएगा। तो दोस्तों ये खबर इसलिए मैं बताना चाह रहा बताया दोस्तों स्पेशल वीडियो बना के, क्योंकि बहुत सारे भाइयों लोग मुझे इंस्टाग्राम पे मैसेज कर रहे थे, बहुत से लोग मुझे Comment पे कर रहे थे कि भाई बताइए इलीगल लोग फिलहाल घर कब जा पाओगे। तो दोस्तों आपके लिए बहुत ही अच्छी खबर है कि वहाँ पे इस पर बात चल रही है, बहुत ही जल्दी इस पर निर्णय आ जाएगा कि कब आप लोगों को घर भेजा जाएगा, कब से आप लोगों का फ्लाइट स्टार्ट होगी, सारा कुछ डिटेल अभी बता दिया जाएगा।
तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो जरूर पसंद आया होगा। यदि मेरा वीडियो आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि और भी लोग जो वहाँ पे लीगल तरीके से लोग रह रहे हैं उन सभी को इस बात की जानकारी हो जाए। तो मिलते साथ ही उसी तरह के नेक्स्ट वीडियो लेकर, नेक्स्ट वीडियो को लेकर, तब तक के लिए अपना और अपनों का ख्याल रखें। हमारा वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत ज़्यादा शुक्रिया। तो मिलते साथ ही नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद, अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।